इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए साधन जुटाने में इच्छाएँ वैसी ही रह जाती, साधन जुटाने में ही सारा समय जाता। घर गृहस्थी है, बड़ा प्रपंच है, लड़का लड़की सब है, उनका कुछ भला करना है, ये इच्छा है, पूर्ति करने के लिए कमाने में आदमी लग जाता है और कमाने के लिए इतना परिश्रम करना पड़ता है, सुबह छः बजे घर के बाहर जाता है, रात को दस बजे वापस आता है। घर में आया तो बच्चे सोए, घर से गया तो बच्चे सोए रहे। साप्ताहिक छुट्टी के दिन घर रहता है तो बच्चे माता को पूछते कि नया आदमी कौन आया है। ऐसा कईयों का अनुभव। तो अर्थ और काम एक साथ नहीं हो सकते, और अपनी इच्छाएँ तृप्त करने में लग जाओ तो ये अर्थ पुरुषार्थ के उद्योग के काम सब रह जाते हैं। ये सोए रहे, सोने की इच्छा होती ही है और युवा आयु में ज्यादा होती है। सोते रह गए, परीक्षा फेल हो गए। ऐसा किस्सा सुना मैंने, सरकारी ऑफिस में एक कर्मचारी थे, वो बस 11 बजे ऑफिस में आते थे, कुर्सी पर कोट टांग के और हाथों की पलथी पर सर टिका के सो जाते थे। 5 बजे उठकर कोट लेकर चले जाते, यही काम करते थे। स्वाभाविक ऑफिस में सब उनके नाम पर, लेकिन कंफर्म हो गए थे, निकाल नहीं सकते थे। और ट्रांसफर करेंगे तो दूसरे ऑफिस में ये बीमारी जाएगी, यहीं पर पालो। तो उसी ऑफिस में थे, बहुत लोग आए, बहुतों ने सुधारने का प्रयास किया, कुछ नहीं हुआ। एक नए साहब आए, तरुण साहब, आदर्श कल्पनाएं वगैरह लेकर आते ही हैं नए लोग। तो उनको लगा कि इनको सुधारना चाहिए। तो एक दिन दोपहर वो गए, उनको जगाया और कहा कि ये क्या कर रहे हो? तो बोले सो रहा हूँ। तो क्यों सोते हो, काम करो। तो क्यों काम करूँ? तो बोले भाई अभी तक तुम्हारे बराबरी के लोग तीन तीन चार चार प्रमोशंस लेकर आगे चले गए, तुम भी आगे जाओ, तो आगे जाके करना क्या है? तो पैसा मिलेगा ना, वेतन वृद्धि होगी, तो वेतन वृद्धि करके करना क्या है? तो कहा कि रिटायर होंगे तो ज़्यादा वेतन पर पेंशन मिलेगी, ज़्यादा पेंशन मिलेगी, ज़्यादा पेंशन लेके करना क्या है? तो बोले रिटायर होने के बाद तुम दूसरा काम नहीं करना पड़ेगा, आराम से सो सकोगे। वो तो मैं अभी कर रहा हूँ। अब इसका कोई उत्तर नहीं है। इच्छा तृप्ति के पीछे लगो तो उद्योग रह जाता है, तो इच्छा तृप्ति के साधन नहीं जुटते। साधनों को जुटाने की भागदौड़ में शामिल हो जाओ तो इच्छा तृप्ति के लिए समय नहीं रहता। और इनसे मुक्त होना है तो फिर एकदम अलग हो जाओ।
तो अगर मुक्त होना है तो अर्थ काम दोनों छोड़ दो, मोक्ष पुरुषार्थ यानी अर्थ काम का पूर्ण वर्जन। दुनिया का ये अनुभव है, साथ नहीं चल सकते तीन। अस्तित्व का भी अनुभव। हम सब लोग यहाँ बैठे, हम प्रत्येक व्यक्ति एक एक व्यक्ति है, हमारी अपनी सत्ता है और अनुभव करते हैं। मुझे ये चाहिए, मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे ये अच्छा लगता है, मुझे वो अच्छा नहीं लगता, मुझे लगता है कि ऐसा होना चाहिए, होता है जब आनंद है। मेरा अपना सुख है, मेरी अपनी कल्पना है, मेरी मेरी अपनी इच्छा है, मेरा अपना अधिकार भी है। अब मेरा अपना सुख इन सब बातों की तृप्ति में है तो मुझे परिवार को कभी-कभी उसके सुख से वंचित रखना पड़ता है। क्या करूं? मेरी सब इच्छाओं की तृप्ति हो ऐसा मानकर मैं चलूं तो मैं परिवार के साथ नहीं रह सकता, क्योंकि परिवार में सबको अपनी इच्छाओं का थोड़ा-थोड़ा दमन करना ही पड़ता है। एक परिवार बड़ा होना चाहता है तो उसके बड़े होने पर समाज की मर्यादा आती है। समाज अपना विकास करना चाहता है तो सृष्टि की मर्यादा आती है। तो क्या करें? तो तरह तरह के प्रयोग हुए। व्यक्तिवाद आया, व्यक्ति ही बड़ा है, एक व्यक्ति ही यूनिट है, वही बड़ा होगा, बाकी कुछ बाकी सब उसके फायदे के सौदे हैं। परिवार है यानी क्या है? फायदे का सौदा है। कच्ची आयु में जब अपने कमाने की अकल नहीं रहती, अपनी सुरक्षा की अकल नहीं रहती, परिवार उसका संरक्षण करता है। बदले में बाद में कमाकर वो परिवार का भरण पोषण अगर उसकी मर्जी है तो करता है, नहीं तो नहीं करता है। ये व्यक्ति का अधिकार है। समाजवाद आया, उसने कहा कि नहीं नहीं, व्यक्ति नहीं, व्यक्ति तो केवल समाज रूपी यंत्र का एक पुर्जा है, उसकी इच्छा है नहीं, उसका कुछ नहीं, समाज के हित में ही उसको चलना पड़ेगा, उसकी इच्छा का कोई मोल नहीं है। हाँ, इतनी गारंटी हम देते हैं कि उसकी क्षमता के अनुसार वो काम करे, उसकी आवश्यकता के अनुसार हम देंगे, और उसकी आवश्यकता क्या होगी इसका निर्धारण सारे समाज को देख के हम करेंगे। अभी दोनों प्रयोग चले नहीं, बार बार हुए, बार बार फेल हुए। समाज विकास करना चाहते हैं, सृष्टि का नाश होता है। आजकल हम देखते हैं कि विकास और पर्यावरणवादी इनका द्वंद्व चल रहा है सारे देश, सारी दुनिया। विकास की योजना आई कि पर्यावरण का आंदोलन खड़ा। अब उनकी सुने तो विकास बंद करना पड़े, और विकास करना चाहे तो उनको बंद करना पड़े, उनकी भी बात में दम है, पर्यावरण रहना चाहिए। पर्यावरण खराब होने के क्या-क्या नुकसान है हम देख रहे हैं। साथ नहीं चल सकते।
कुछ तो एक चुनना पड़ेगा, बाकी सब छोड़ना पड़ेगा। और दुनिया ने ऐसा ही किया। एक पकड़ा, बाकी छोड़ दी। बाकी को गौण माना, बाकी को अनावश्यक माना, आवश्यकता अनुसार उनका उपयोग, इतनी ही उनकी उपयुक्तता माना। क्योंकि दुनिया ये मानकर चलती है कि टिके रहना, जीवित रहना, यही अपना काम है। और दुनिया ऐसी है, साथ कोई नहीं चल सकता, फ़ायदे का सौदा होता है, बाकी सब दुश्मन है, इसलिए संघर्ष रहेगा। संघर्ष रहेगा, इसका मतलब जो बलवान है वो जीते। और सुख बाहर है तो ये दुनिया उत्पन्न हुई किसके लिए उत्पन्न हुई? सर्वश्रेष्ठ प्राणी जो है उसके लिए उत्पन्न हुई, और सर्वश्रेष्ठ प्राणी हम है। है भी, यानी बल की दृष्टि से देखे तो प्रकृति ने निर्बल जिसको बना के रखा, वो मनुष्य जब अस्तित्व में आया तो वो जिसको दुनिया की फ़ूड चेन कहते हैं, उसमें नीचे के तबके में कहीं था, लेकिन जन्म लेने के पाँच हज़ार साल में वो एकदम ऊपर जाके पहुँचा। और ऊपर जाके पहुँचने के बाद इस मनुष्य जाति में जो प्रकार थे, उसमें होमो सेपियंस नाम का जो प्रकार था, उसने अगले चालीस हज़ार साल में अपने ही जाति के बाकी प्रकारों को नष्ट कर दिया। आज हम सब जो मानव प्राणी दुनिया में है, हम होमो सेपियंस है। होमो इरेक्टस था, होमो ऑस्ट्रेलियंसिस था, ये सब थे, लेकिन इन सबको मारकर हम श्रेष्ठ बने हैं। हम अपने बुद्धि बल पर सारे दुनिया के राजा बने हैं, सर्वश्रेष्ठ है। तो दुनिया किसके लिए? दुनिया मेरे लिए है या हमारे लिए है। तो उस दुनिया का चाहे जैसा उपभोग करो, जितना सामर्थ्य है उतना लो, सामर्थ्य बढ़ाओ, दुनिया से लेने का सामर्थ्य बढ़ाओ और उसको भोगने का सामर्थ्य बढ़ाओ। बस यही जीवन का उद्देश्य है और कुछ नहीं। हमारे यहाँ एकदम इस सत्य के पाने के बाद एकदम विपरीत क्रम चला, क्योंकि हमने ये साक्षात्कार किया कि सुख अंदर है, एक बात, और उस तत्वों को किसी भी रूप में पहचानते हो, लेकिन सबने ये माना कि सृष्टि में संबंध है, इसलिए समग्र अस्तित्व एक है। सुख की अंतर्निहितता और अस्तित्व की एकता, ये दो बातें हमारे पूर्वजों ने जो साक्षात की, उसके चलते उन्होंने सोचा कि अगर सारी सृष्टि एक है तो सुख का जो रास्ता हमको मिला है वो सबको देना हमारा काम, और सारी सृष्टि को ये रास्ता देना ये इक्के दुक्के का काम नहीं है, उसके लिए एक पूरा समाज बनना चाहिए।
और इसलिए चारों ओर की प्राकृतिक सीमा से सुरक्षित ऐसे इस देश के अंदर समृद्धि में अपनी विविधताओं के साथ जीने वाले इस समाज को उन्होंने बहुत घोर परिश्रम करके अनुप्राणित किया। और इन दो अनुभूतियों के आधार पर तीनों को एक साथ चलाने वाला चौथा तत्व उन्होंने पहचाना। उसका नाम है धर्म। भारत की प्रकृति संस्कृति क्या है, इसका उत्तर देना तो एक ही शब्द में काम हो जाता है, धर्म। अब इस धर्म के बारे में आधुनिक काल में बहुत पचड़ा है, क्योंकि इस धर्म को दुनिया रिलीजन कहती है, वो रिलीजन नहीं है। इसका पूजा से कोई लेन देन नहीं है। हाँ, पूजा भी इसमें आती है, क्योंकि धर्म तीनों को एक करके चला तो सारा जीवन इसमें आता है, लेकिन विशिष्ट पूजा का पुरस्कार ये धर्म नहीं करता है, वो सभी का स्वीकार करता है और सभी को मिलकर चलाने के लिए लगा। हिंदू धर्म ऐसा शब्द अब जब कहते तो हिंदू धर्म की किताब कौन सी है? कुछ नहीं। हिंदू धर्म की कोई आचार संहिता है क्या? नहीं है, एक नहीं है। आचार संहिता है अपनी अपनी है हिंदुओं में, अलग अलग है। देवी देवता ये कहते हैं नहीं है। भगवान को न मानने वालों से लेकर सगुण साकार की पूजा करने वाले सब प्रकार के लोग इसमें हैं, क्योंकि धर्म का इससे संबंध नहीं रहता। धर्म में ये सब आते हैं, लेकिन धर्म वास्तव में वो है जो सबको एक साथ चलाता है, व्यक्ति को, समूह को, सृष्टि को एक साथ चलाता है। शरीर, मन, बुद्धि के सुखों का समन्वय करता है। हम जानते हैं सुख केवल शरीर का नहीं होता, अंतर्निहित है तो मन का भी होना ही चाहिए, और होता है। रसगुल्ला अच्छा लगता है, सौ खिलाऊंगा, कोई कहता है तो हम चलो खाएंगे, तो कहता है लेकिन एक शर्त है, एक रसगुल्ला एक जूता, और चौक में सबके सामने। तो कितना भी रसगुल्ले का रसिक हो और उसको भूख भी लगी हो, मान्य नहीं करेगा, क्योंकि शरीर का सुख मिलता है और मन का दुख झेलना पड़ता है, अपमान झेलना पड़ता है, कौन मान्य करेगा? और ये सब होने के बाद भी, मान और ये मिलने के बाद भी, अगर कोई आदमी एक गणित की कठिन समस्या सुलझाने में लगा है, बहुत देर से सुलझ नहीं रही और सुलझ जाती है, तो एकदम आनंद होता है उसको। किस बात का आनंद है? उसको रसगुल्ला नहीं मिला है, किसी ने कोई मान नहीं किया है। आर्किमिडीज को कौन सा आनंद हुआ? यूरेका यूरेका करके वो ऐसा का वैसा नंगा बाथरूम से बाहर घूमने लगा।
ये बुद्धि का आनंद है। ये तीनों सुखदाई है और तीनों चाहिए। बुद्धि को बंद करके शरीर मन का सुख दे, आदमी तड़पता है। मन को मारकर कोई सुखी नहीं होता और शरीर को असमाधानी रखकर भी सुख की प्राप्ति नहीं होती। इन तीनों का सुख एक साथ चले, ये धर्म के आधार पर होता है। इसलिए अर्थ पुरुषार्थ, काम पुरुषार्थ दोनों चलेंगे और अंत में इससे ऊपर उठेगा मनुष्य, मुक्ति को प्राप्त कर लेगा। कब? जब धर्म के अनुशासन में चलेगा तब।